Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की जो रेसिपी है वो भी व्रत से ही रिलेटेड है। तो ये है सिंघाड़े के आटे का हलवा और व्रत में खाए जाने वाले आलू। जो लोग भी नमक खाते हैं व्रत में वो ये ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए पहले हलवा बनाएँगे। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो कप सिंघाड़े का आटा लिया है और एक चम्मच घी डालेंगे। और घी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि आटे में घी ये ऐसे गुठलियाँ बन जाती है। तो इसको ऐसे प्रेस करते हुए धीरे धीरे एकदम लो फ्लेम पे भूनना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि कहीं गुठलियाँ ना बने। तो ये सारा प्रोसेस लो फ्लेम पे करेंगे और 10 से 15 मिनट हमको इसको भूनने में लगेगा। तो 10 से 15 मिनट बाद ये कुछ ऐसा हो जाता है, जब इसका कलर चेंज हो जाए, पूरा गोल्डन हो जाए, इसका मतलब कि हमारा हलवा मतलब आटा भून गया है। गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसको पाँच से दस मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो दस के दस मिनट के बाद मैंने इसमें चीनी ऐड किया है टेस्ट के अकॉर्डिंग और पानी ऐड करना है। पानी धीरे धीरे डालना है, लगातार एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो फिर ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा। इसको अच्छे से लगातार चलाते हुए मिक्स करें। इसमें मैंने मैंने करीब तीन ग्लास के करीब पानी ऐड किया था। तो ये सारा प्रोसेस जो है ना गैस बंद करके ही होगा। अब हम लोग गैस को ऑन कर लेंगे और ये बैटर है ना वो एकदम पतला हो जाएगा, क्योंकि जब आप फिर से इसे पकाएंगे ना तो ये खुद ही गाढ़ा हो जाएगा। इसको मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते रहें, बीच में कहीं भी रुकना नहीं है, नहीं तो फिर ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा और कहीं गुठलियाँ बन जाएगी, फिर वो अच्छा टेस्ट भी नहीं आता है। तो इसको लगातार चलाते रहें, पाँच से सात मिनट लगते हैं इसको बनने में पानी डालने के बाद। तो ये लगातार चलाते हुए मैंने ये देखिए पूरा हलवा एकदम अच्छे से पानी से मिक्स हो गया और एकदम सूख गया है। अब हम लोग गैस को ऑफ़ कर देंगे और एक प्लेट में हम लोग थोड़ा सा घी लगाएंगे और ये पूरा हलवा उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। इसको ऐसे फैला देंगे अच्छे से और इसको अंदर फ्रिज में नहीं रखना है, नॉर्मल रूम में रखिए। पंद्रह से बीस मिनट में ये नॉर्मल ठंडा हो जाता है। और हम लोग अब आलू बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक, एक कढ़ाई में एक चम्मच घी गरम किया है और आलू मैंने पहले ही बॉयल करके रख लिया था एक दो घंटे पहले ही। इससे क्या होगा कि हमारा आलू बहुत अच्छा बनेगा, क्रिस्पी। और फिर मैंने घी में जीरा डाला है, आधी मिर्च डाली है और अदरक डाला है। और ये सबको डाल के अच्छे से भून के जब ये इसका कलर चेंज हो जाए तो हम लोग इसमें आलू ऐड कर देंगे और इसको हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक भूनना है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है ये बनने में। और सेंधा नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हरी धनिया का पत्ती ऐड करेंगे। अगर आप व्रत में खाते हैं तो ज़रूर डालें।
और आधा नींबू का जूस ऐड करेंगे। सबको ऐड करके मिला के अच्छे से हमारा आलू भी अच्छे से बन गया है, इसको मिक्स कर देंगे। और ये साइड साइड में जो चिपक गया है ना, ये इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, इसको फेंकना नहीं है, इसको यूज़ कर लीजिए आप। ये बहुत ही क्रिस्पी लगता है। और ये मूंगफली मैंने रखा था एक कप के करीब ऐसे कूट के, तो इसको ऐड कर दीजिए आप। और बस हमारा आलू तैयार है। और ये हमारा हलवा भी ठंडा हो गया है। इसको ऐसे पीसेस में कट कर लेंगे, जैसे बर्फ़ी होती है ना, वैसे कट कर लेंगे और इसको सर्व करेंगे। हलवा, आलू और ये दही, इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। तो ये सबको अच्छे वैसे सर्व करें आप। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। Thank you so much for watching my videos.